सब्सक्राइब करें घसेरी चैनल और बेल आइकन दबाएं नए वीडियो देखने के लिए अद्भुत, अदूतिय, अनुपम, अनोखा, अपरितम, विलक्षन, देपताओं का प्रिय और उत्राखंड का राज्यपुष अगर आप ब्रह्म कमल की तारीप में कुछ लिखना चाहेंगे तो विशेशन कम पड़ जाएंगे यहाँ एक ऐसा पुष्व है जो साल में केवल एक बार खिलता है एक ऐसा पुष्व जो अपनी विरादरी के अन्य फूलों से विफ्रीत सूर्यास्त के बाद खिलकर अपने सौंदर्या और शुगंद से पूरे वातावरण को मद्होश कर देता है एक वेहत दुरलव पुष्व जो देपताओं को भी प्रिय है तो घसेरी में आज हम उत्त्रा खंड के इस राज्य पुष्व ब्रम कमल की बात करते हैं पहले जानते हैं इस पूल के बारे में और बाद में बात करेंगे इससे जुड़िधार्मिक मानताओं, कहानियों और इसके औरशधिय गुणों के बारे में ब्रह्म कमल हिमाले में फूलों का राजा है क्योंकि भारत में इसकी जो 61 परजातियां पाई जाती हैं उनमें से अकेली 58 हिमाले में मिलती हैं हिमाले के अलावा यह फूल उत्तरी म्यामा और दक्षिन पश्चिम चीन में भी पाया जाता है उत्राखंड में या फूल कई अस्तानों पर मिलता है लेकिन फूलों की घाटी, केदारनात, हेमकुंड, रूपकुंड, पिंडारी, चिफुला आदी जगों पर आप आसानी से इस दिव्य फूल के दर्शन करश रखते हैं एक और महत्वपून बात यह है कि भले ही यह कमल की तरह दिखता है लेकिन पानी में नहीं बलकि जमीन पर उखता है अमूमन ब्रह्म कमल 3000 से 5000 मीटर की उंचाई पर मिलता है इसे कई अन्य नामों से भी जाना जाता है जैसे कि हिमाचल परदेश में दूदा फूल, कश्मीर में गलगल, स्री लंका में कदुफूल और जापान में गेका विजिन जिसका शाबदिक अर्थ है चांदनी रात की खूफ सूरत इस्त्री चीन में इसे तान हुआ इजियान कहते हैं जिसका अर्थ है परभावशाली लेकिन कम समय तक ख्याती रखने वाला अंग्रेजी में ब्रह्म कमल को नाइट ब्लूमिंग सीरस, क्वीन ओफ दानाइट और लेडी ओफ दानाइट कहा जाता है इसका वानस्पतिक नाम साव सूर्य ओबुआ लाटा है वैसे कुछ लोग यहाँ भी दावा करते हैं कि रात में खिलने वाला और्किड कैट्टस परजाती का फूल जिसका नाम इप्पी फीलम ओक्सी पेटालम है वा असल में ब्रह्म कमल है इप्पी फीलम ओक्सी पेटालम फूल भी रात में खिलते हैं और आप इन्हें घरों में भी उगा सकते हैं लेकिन उत्राखंड का ब्रह्म कमल इनसे विन्न है उसका वानस्पतिक नाम साव सूर्य ओबुआ लाटा ही है यह फूल वर्षाद के दिनों में जुलाई से लेकर अक्टूबर तक ही खिलता है अब बात करते हैं ब्रह्म कमल से जुड़ी धार्मिक मानताओं की माना जाता है कि इसका सिर्जन स्वयम ब्रह्मा ने किया था इसके पीछे भी एक पौरानिक कहानी है कहा जाता है कि माता पार्वती ने जब गनेश का सिर्जन किया तो तब भगवान शिव बाहर गये हुए थे माता पार्वती इस्नान कर रही थी और उन्होंने गणेश को घर के बाहर खड़ा करके आदेश दिया था कि वह किसी को अंदर नहीं आने दें तभी भगवान शिप पधार गए गणेश ने उन्हें अंदर नहीं जाने दिया और क्रोध में शिब ने उनका सिर धड़ से अलग कर दिया माता पार्वती के आने के बाद उन्हें असलियत का पता चला माता पार्वती के आगरह पर ब्रह्मा ने ब्रह्म कमल का सिर्जन किया जिसकी मदद से हाती का सिर गणेश के धड़ पर जोड़ा गया ब्रह्मा अपने चार हातों में से एक हात में सपेत पुष्प लिये हुए हैं या ब्रह्मकमल ही है यह भी कहा जाता है कि जब बगवान विश्णु हिमाले छेत्र में आये थे तो उन्होंने बगवान शिप को एक हजार ब्रह्मकमल चड़ाए थे दर्ती पर ब्रह्म कमल के आगमन से भी एक कहानी जुड़ी है भगवान राम और रावन की सेना के बीच युद्ध चल रहा था इस युद्ध में एक बार लक्ष्मन मूर्चित हो गए थे हनुमान हिमाले परवत से संजीवनी लेकर गए और लक्ष्मन को होशा गया इससे भगवान राम के साथ देपतावी खुश हो गए उन्होंने आकाश से पुष्व वर्षा की यह कोई और पुष्व नहीं बलकि ब्रह्म कमल था कहा जाता है कि इस दोराने पुष्व फूलों की घाटी पर भी पड़ा जहां इसने अपनी जड़े जमादी और फिर्या हिमाले में यत्र तत्र फैल गया भीम और हनुमान के मिलन से भी ब्रह्म कमल को जोड़ा जाता है जब पांडव वनों में अपने दिन गुजार रहे थे तब हिमाले प्रवास के दोरान एक दिन द्रौपदी ब्रह्म कमल की सुगंद से मदहोश हो गई उन्होंने भीम को यह पुष्प लाने के लिए कहा भीम पुष्प की खोज में निकल पड़े रास्ते में उन्हें अपनी पूँच फैलाए हनुमान जी मिले भीम ने कड़े श्रब्दों में रास्ते से हट जाने को कहा हनुमान ने भीम को अपनी शक्ति का परचे दिया तब भीम को अपनी गलती का अहसास हुआ तो हनुमान जी ने उन्हें बताया कि ब्रह्म कमल बद्रीनात में मिलेगा ब्रह्म कमल साल में एक बार और वह भी रात में चंद घंटों के लिए खिलता है कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति इसे खिलता हुआ देखता है उसकी मनों कामना पूरी होती है कहने का मतलब है कि ब्रह्म कमल को खिलता हुआ देखना बेहत पुर्णिय माना जाता है बद्रीनात और केदारनात सहित उत्राखंड के कई मंदिरों में इस फूल को चड़ाने का बड़ा महत्व माना जाता है इससे ब्रह्म कमल के असितत्व पर भी खत्रा मंद्रा रहा है क्योंकि चड़ावई के लिए इसका बद्रीनात और केदारनात छेत्र में अंधा दुन्द दोहन किया जाता है हेमकुंड साहिब में भी इसका दोहन हो रहा है प्रयावरण में आरहे वदलाओं का भी ब्रह्म कमल पर विपरीत परभाव पढ़ रहा है ब्रह्म कमल मा नंदा देवी का भी प्रियपुष्व है नंदा आश्टिमी के समय इसे तोड़ा जाता है लेकिन इसमें भी नियमों का पालन करना पड़ता है पित्थोरागड में 35 किलो मीटर के दुर्गम रास्ते से होकर 17,000 फीट की उँचाई पर इस्तित हीरामनी कुंड से ब्रह्म कमल लाकर मा नंदा को अर्पित किया जाता है अब हम परवेश करते हैं ब्रह्म कमल से जुड़ी इस अद्बुत जानकारी के तीसरे चरण में और बात करते हैं ब्रह्म कमल के औशधी अगुणों की ब्रह्म कमल औशधी अगुणों से भी भरपूर है ब्रह्म कमल के अंदर से निकलने वाले पानी को अम्रित कहा जाता है क्योंकि इसके सेवन से व्यक्ति एकदम से इसपूर्थ हो जाता है और उसकी ठकान मिट जाती है ब्रह्म कमल के फूलों की राख को शहत के साथ मिला कर खाने से यकृत की विर्दी रोकने में मदद मिलती है ब्रह्म कमल को मिर्गी के दोरे रोकने में भी सहायक माना जाता है और घाव बरने में भी इससे मदद मिलती है इसे जीवानु रोधी माना जाता है और इसका इस्तेमाल सर्दी जुखाम, हड़ी के दर्द आदी में भी किया जाता है ब्रह्म कमल को कपड़ों के बीच डाल कर भी रखा जाता है इसकी सुगंद से कपड़े महकते रहते हैं और उन पर कीड़े भी नहीं लगते मूत्र संबंदी रोगों में भी इसका उपयोग किया जाता है भोटिया जंजाति के लोग तो इसे अपने घरों में लटका कर रखते हैं क्योंकि उनका मानना है कि यह बीमारियों को आने से रोकता है बियतनामी लोग इसका सूप बनाकर टॉनिक के रूप में पीते हैं तिब्बती लोग इसका उपयोग लक्वा और दिमागी रोगों के ले करते हैं यह जलोदर रोग को दूर करने में भी उपयोगी है यह थी ब्रह्म कमल के बारे में जानकारी आपको कैसी लगी जरूर बताएं और लाइक वा शेयर करना नहीं भूलें इसके साथ ही एक आग्रह भी है ब्रह्म कमल को देपताओं को अरपित करिए लेकिन इसकी सीमा तय होनी चाहिए अगर इसको बचाए रखने के प्रियास नहीं किये गए तो उत्राखंड का राज्यपुस्प विलुप्त होने की कगार पर पहुंच सकता है तब आप इसे देवकोप कहेंगे लेकिन इसके लिए बचाओं के उपाए अभी से शुरू कर देने चाहिए प्रवड़कर इसके लिए बचाए अभी से शुरू अभी से शुरू अभी बचाए